Welcome to this new lesson. तो हम आज बैगा ट्राइब देखेंगे। हमारा टेबुलर फॉर्म वाली जो सीरीज़ है वो चल रही है। ट्राइब्स हम जल्दी ख़त्म कर लेंगे फ्रेंड्स। बैगा ट्राइब पढ़ते हैं तो बैगा ध्यान रखना, बैगा जो ट्राइब है वो मेनली ईस्टर्न मध्य प्रदेश में रहते हैं फ्रेंड्स, ईस्टर्न एमपी में, ठीक है। और इन ये अगर आप देखोगे तो ये पीवीटीजीज में आते हैं, मतलब जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं उनमें। तो इंडिया में अगर आप देखोगे तो अराउंड मोर देन फिफ्टी पीवीटीजीज हैं। इंडिया में भारिया, सहरिया और बैगा हैं। जैसे कि हमने देखा था कि भील जो है वो प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई ग्रुप से हैं, गोंड द्रविडियन है, कोरकू का हमने देखा था कि कोलेरियन रेस हैं। इसी तरह से बैगा जो है वो भी द्रविडियन रेस से आते हैं, ठीक है। इनका ओरिजिन जो माना जाता है फ्रेंड्स वो छोटा नागपुर रीजन से एक भूमिया ट्राइब है वहाँ से माना जाता है। अगर आप इनकी हिस्ट्री पे जाओगे तो ये first documented in the British army report of 1867 जो कि डब्ल्यू बी थॉम्सन ने बनाई थी, और इन्होंने बैगा ट्राइब को the wildest of the tribe कहा था, ठीक है। तो अंग्रेजों में ये पहली बार मेंशन हुए थे। उसके बाद अगर आप इनकी सोशल ऑर्गेनाइजेशन देखोगे फ्रेंड्स तो ये मैं बताया था आपको, मैंने आपको बताया कि ये जो ईस्टर्न मध्य प्रदेश है, ई साउथ ईस्टर्न मध्य प्रदेश, बैगा चक रीजन, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, यहाँ ये रहते हैं, इसको बैगा चक रीजन कहा जाता है। और ये अपने आप को फ्रेंड धरती पुत्र बोलते हैं। मतलब आप देखोगे कि ये अब जो ज़मीन पे हल नहीं चलाते हैं, ये इनको धरती को अपनी माँ मानते हैं और इनका मानना है कि हमको हल नहीं चलाना, ठीक है। और पेट्रियार्कल सोसाइटी होती है जो आज है हमारी, ठीक है, और एक गोत्र सिस्टम को फॉलो करते हैं। उसके बाद अगर आप आओगे कि एक बैगा ओलंपिक, एक बैगा ओलंपिक होता है फ्रेंड्स, तो वो बैगा ओलंपिक ध्यान रखना आप, ये कहाँ होता है, organised at Baihar in Balaghat district by the Balaghat tourism promotion council. और ये पहले 2015 में शुरू हुआ था, इस ईयर को ध्यान रखना, और अभी ये 2020 में भी हुआ था, तो अभी न्यूज़ में आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर आप इनकी सब कास्ट देखोगे तो बिछवार, कटमैना, नरोतिया, भरोतिया, रैमैना, कटमैना, ठीक है। तो रैमैना, कटमैना ये समय है। फिर एक बार और देखते हैं, रैमैना, कटमैना, नरोतिया, भरोतिया, ठीक है। आप अगर कोरकू की सब कास्ट जो मुझे कमेंट में बताना, ठीक है। उसके बाद अगर पंचायत सिस्टम की बात करें तो इनका जो <clears throat> कास्ट पंचायत सिस्टम होती है और ऑफिशियल्स होते हैं मुकद्दम, दीवान, समरथ, दावर, कोटवार, ये सब। मुकद्दम बड़ा जो हाईएस्ट ऑफिशियल होता है इनका मुकद्दम होता है, जिसकी जो बात एकदम मानी जाती है, ठीक है। इकोनॉमी तो मेनली एग्रीकल्चर करते हैं फ्रेंड्स, और ये धरती पे हल नहीं चलाते हैं। और इनकी जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जो टाइप होती है बहुत आईएमपी है, वो होती है फ्रेंड्स दहिया, पोडू और बेवार, ठीक है। दहिया और पोडू और बेवार, कोडू कुटकी ये जो आप मिलेट्स होते हैं वो ये उगाते हैं। उसके बाद अगर इनकी घर की बात आओगे तो अभी पहले क्या होता था, ये ऐसे कच्चे घर बनाते थे, अभी अभी कुछ ने पक्के घर बनाना शुरू कर दिए। उसके बाद आप देखोगे कि एक कॉमन कोर्टयार्ड होता है, जो घर बने होते हैं उसमें कॉमन ही कोर्टयार्ड होता है, जहाँ पे बोनफायर जो है, जब उनकी फेस्टिवल इस तरह से कुछ होता है तो बोनफायर वो उसको लगाते हैं। आर्चरी, फिशिंग, फॉरेस्ट प्रोड्यूक्ट और इनमें ये जो है माहिर होते हैं। ये अपने आप को अब एक बात ध्यान रखो कि गोंडा, गोंड जो है वो भी द्रविडियन रेस के हैं फ्रेंड्स, और ये भी जो हैं, ये भी द्रविडियन है तो ये गोंड और ये इनका बड़ा एक ऐसा भाई भाई वाला रिलेशन है, ठीक है। फूड हैबिट्स की बात करें तो ये बांसी, पेज, बिहारी, पेज एक जो इनका वो ड्रिंक होता है, ठीक है, वो पेज होता है और ये काफ़ी जो पीते भी हैं उसको, और ये जो मिलेट्स भी खाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और स्टेपल डाइट इंक्लूड सिक्किया मिलेट, उसको घास की रोटी भी कहा जाता है, महुआ जो ये पीते हैं ये, ठीक है ना। उसके बाद अगर इनकी कपड़ों की बात करें तो ये जो जो आदमी है जो वो धोती पहनते हैं और जो महिलाएं हैं लुगड़ा चित्रा या साड़ी जैसा होता है और टैटू बनवाती हैं और ये हाथ में ऐसे कड़े पहनती हैं बड़े बड़े। और ये तो बैगा के बारे में बड़ा फेमस ही है कि इनको टैटू बनवाना बहुत पसंद है, ठीक है। उसके बाद अगर इनकी टाइप्स ऑफ मैरिज देखेंगे तो ये पैटुल मैरिज सबसे आईएमपी है। पैटुल मैरिज में क्या होता है, गर्ल जो लड़की होती है वो पैट करती है। पैट करने का मतलब वो लड़की लड़के के यहाँ फोर्सफुली चले जाएगी और उसके यहाँ फिर वो उसके ऊपर हल्दी छिड़क देगी। इसका मतलब ये है कि अब उसको उससे शादी करनी पड़ेगी। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है पैटुल मैरिज, आप ध्यान रखना, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। चोर विवाह क्या होता है, तो चोर विवाह में क्या होता है फ्रेंड्स, जो groom and bride run away to a distant village inform headman. पहले वो चले जाते हैं, फिर वो हेडमैन को इन्फॉर्म करते हैं, फिर वो आता है, फिर वो बुआ फूफा से मिलके फिर इस तरह से शादी होती है, ठीक है। तो आप ये चार्ट से पढ़ोगे तो आपको बहुत ईजिली याद हो जाएगा। उधारिया मैरिज तो इसे पेरेंट्स से कोई अप्रूवल नहीं होता, अपनी खुद की फ्री विल से वो कर लेते हैं। तो ये देखो, ये ये हमको लिखना है, इसके बारे में ज़्यादा नहीं करना, बट ये पैठुल मैरिज है उसके बारे में हमको ज़्यादा बताना है। उठवा मैरिज, तो जो उठवा मैरिज में क्या होता है कि जो लड़की के पिताजी हैं और रिलेटिव हैं वो लड़के के यहाँ जाते हैं और उसमें फिर पूरा खर्चा वो लड़के के द्वारा उठाया जाता है। लमसेना विवाह आपने बहुत सारे ट्राइब्स में पढ़ लिया आप तो, कि भाई लड़का जो होता है वो लड़की के घर जाके सेवा करता है, उसके ससुर की और पूरे घर की, और उसके बाद फिर वो उनको लगता है कि हाँ ठीक है तो वो कर लेते हैं। एक चोर चिट्ठी विवाह होता है फ्रेंड्स, तो उसमें क्या होता है कि ये जो विधवा विवाह होता है उसको ही मेनली चोर चिट्ठी विवाह कहा जाता है। और यहाँ पर ध्यान रखना कि जो इसमें हस्बैंड जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, वो डाइवोर्स, वो अगर उसको डाइवोर्स देता है हस्बैंड तो वो उसके भरण पोषण के लिए वो हस्बैंड ही रिस्पॉन्सिबल होगा। पॉलीगेमी में अलाउड है पर कंडीशनल है, आप ध्यान रखें। उसके बाद अगर हम देखेंगे इनके डांस फॉर्म, तो एक होता है कर्मा, सेला, सुआ, ये तीन इनके डांस होते हैं मेनली। तो आप अगर इसमें देखोगे तो ये मैंने यहाँ लिखा भी है, गोंड, बेगा, कोरकू सब करते हैं। डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे तो ये जो कर्म का देवता होते हैं उनको ये खुश करने के लिए डांस किया जाता है, ठीक है। और उसके बाद ये सब लिखा हुआ है हमने। उसके बाद आप देखोगे सेला डांस, तो सेला डांस क्यों होता है फ्रेंड्स? सेला डांस बड़ा देव को खुश करने के लिए किया जाता है, ये आप लिखोगे, ठीक है। और ये एक प्यार और भाईचारे का प्रतीक है जो कि दशहरे से शुरू होता है और फिर विंटर सीजन तक चलता है। तो ये सेला के बारे में आपको लिखना है। This can be asked in three marker as well, ठीक है। उसके बाद अगर आप सुआ की बात करोगे तो सुआ भी बता देता हूँ। सुआ जो है ये एक शिव, भगवान शिव और पार्वती की जो उनकी शादी को सेलिब्रेट करता है, मतलब एक ऐसा कपल डांस है, ठीक है, फीमेल डोमिनेटेड डांस है, पर ये भगवान शिव और पार्वती की मैरिज को सेलिब्रेट करता है, इस तरह से डांस है।
उसके बाद अगर आप परधोनी की बात करेंगे तो ये ग्रुप डांस होता है और ये कब किया जाता है फ्रेंड्स? तो शादी में किया जाता है, ये भी हमको ध्यान रखना है। बिलमा, डंडरिया, सजनी, ये कुछ और भी डांस हैं। उसके बाद अगर आप इनके फेस्टिवल में देखेंगे तो ये बिदरी फेस्टिवल होता है। ये बिदरी कब करते हैं? ये जब अनाज इनको बोना होता है ना फ्रेंड्स, तब ये करते हैं। और इसमें हर भगवान की पूजा होती है, नारायण देव की नहीं होती, बाकी सब भगवान भगवानों की पूजा करते हैं। हरेली तो ये जो सावन के महीने में ये, ये जब पूजा करते हैं तो इनके देखो आप देखोगे ना तो ये इनके जो देखो आप इनका मेनली इनकी जो इकोनॉमी है एग्रीकल्चर पे, और एग्रीकल्चर के अराउंड ही इनके फेस्टिवल्स भी घूमते हैं, इनके डांस भी वहीं घूमते हैं, ठीक है। तो ये जैसे बिदरी है तो उन्होंने वो जब बोना है तब कर दिया। हरेली जब जब अच्छे क्रॉप आ जाए, फसल लगी हुई है, और जब हार्वेस्ट का फेस्टिवल है तो नवा और नवा खानी इन्होंने फेस्टिवल सेलिब्रेट किया। तो ये क्या करते हैं, जब पहली फसल कटती है तो ये उसका जो उसको एक फेस्टिवल के रूप में मनाते हैं और फसल का कुछ हिस्सा अपने पूर्वजों के लिए निकाल देते हैं। बाद में उसको सिंबॉलिक होता है, बाद में उसको वो गरीबों को दे देते हैं, जिसको ज़रूरत होती है वो दे देते हैं। आप मैंने आपको दूसरे ट्राइब्स में बताया था कि बहुत से ट्राइब्स क्या करती हैं, जो पहली फसल का जो होता है वो वो निकालती हैं और जिसके घर में कोई डेथ हुई है उसको वो दे देते हैं। तो इस तरह से कितनी अच्छी जो कल्चर्स हैं, ठीक है। और इसीलिए हम पढ़ते भी हैं कि हमको एमपी की ट्राइब्स के बारे में पता लगे, ताकि जब हमारी पोस्टिंग हो तो हमको रूल करना आसान हो, रूल करना इन द सेंस एडमिनिस्ट्रेशन चलाना आसान हो। रसनवा रसनवा क्या होता है फ्रेंड्स? ये हर नौ नौ साल में मनाया जाता है और इसमें जो है वो बैगा ट्राइब जो है हनी एक्सट्रैक्शन करती है, शहद निकालती है। दसरा नाच होता है so celebrated as a tribute to nature's generosity, fostering friendship and courtship. तो ये इतना कुछ वो नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर आप एडिशनल कुछ एक मैं बता दूँ आपको कि जो एक वेरियर एल्विन है, उन्होंने ट्राइब्स के ऊपर काफ़ी रिसर्च की है, तो उन्होंने एक किताब लिखी थी द बैगा, ठीक है। तो बैगा कम्युनिटी रेडियो सेंटर जो है वो डिंडोरी ज़िले में है, ना कि बालाघाट में, चढ़ विलेज में है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो बैगा ट्राइबल जो है मेनली बूढ़ा देव को ये पूजा करते हैं, और जो कि ऐसा मानते हैं कि ये साच के वृक्ष में रहते हैं। अगर ये साच के पत्ते पे कोई कुछ बात बोलेंगे तो वो कभी झूठ नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये बहुत उसको पवित्र मानते हैं। नारायण देव, ठाकुर देव, महादेव की तो सभी पूजा करते हैं। अगर आपको कोई ट्राइब्स का कोई क्वेश्चन आता है रिलीजियस बिलीव, तो आप उसमें महादेव तो लिख ही दीजिएगा। उसके बाद अगर आपको कुछ याद आ जाए स्पेसिफिक तो वो भी लिख दीजिएगा, ठीक है। तो अगर जो अगला हमारा lesson होगा फ्रेंड्स वो होगा हमारा Kol tribe. Okay friends, thank you so much.